हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का GYAN KAMNA यूट्यूब चैनल पर। साथियों, video में बात करेंगे rajasthan PTET 2019 यानी प्री टीचर एजुकेशन टेस्ट यानी bed 2019 के ऑनलाइन फॉर्म भरते समय यदि आपके फॉर्म में गलती रह गई है तो dungar college bikaner के द्वारा आज आदेश जारी किया गया है 4 जून 2019 को। जिन भी अभ्यर्थियों के ऑनलाइन फॉर्म भरते समय यदि गलती रह गई है तो वो अपनी गलती को सुधार सकते हैं। इसके लिए विभाग के द्वारा एक मौका और दिया गया है। आपके पास लगभग 10 दिन का समय है और इन 10 दिनों के अंदर अंदर आप है वो अपनी फॉर्म में जो गलती रही है उस गलती को आप सुधार सकते हैं। तो इसके लिए साथियों आपको चलना पड़ेगा वेबसाइट के ऊपर। तो आप अपने मोबाइल या अपने कंप्यूटर में कोई भी एक ब्राउजर है ओपन कर लीजिएगा। ब्राउजर ओपन करने के बाद आपको लगाना है W W dot Rajguruji dot com. साथियों इस वेबसाइट पर जाने के बाद आपको नीचे नीचे लेफ्ट साइड में आपको दो लिंक मिलेंगे। तो चलिए मैं आपको यहाँ जूम करके दिखा देता हूँ। साथियों यहाँ देखिए दो लिंक मिले, एक तो PTET 2019 फॉर्म संशोधन 2 ईयर और एक है 4 ईयर का, दो लिंक है। जो साथी 2 साल के लिए बीएड के लिए अप्लाई किया वो तो इस लिंक पर क्लिक करें, और जिन साथियों ने 4 ईयर के लिए अप्लाई किया है तो वो सेकंड लिंक पे जाकर के आपको क्लिक करना है। तो चलिए मैं इस लिंक पर क्लिक करता हूं और इस लिंक पर जैसे क्लिक करूंगा तो एक पेज है ओपन हो जाएगा और यहाँ जो करेक्शन पैनल है PTET 2019 का वो खुल जाएगा। और यहाँ साथियों आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं, इसके लिए आपको अपने एप्लीकेशन फॉर्म नंबर चाहिएगा, अपने माता और पिता का नाम आपको यहाँ टाइप करना है और जन्म तिथि आपको यहाँ टाइप करनी है। चलो मैं यहाँ आपको थोड़ा सा जूम करके साथियों यहाँ दिखा देता हूँ। देखिए साथियों यहाँ आपको एक तो एप्लीकेशन फॉर्म नंबर इस कॉलम में डालने हैं। आपकी जानकारी के लिए मैं यहाँ बता दूं, आपको रोल नंबर नहीं डालने हैं। जिस समय आपने पीटीटी का ऑनलाइन फॉर्म आवेदन भरा था और उस समय जो एप्लीकेशन फॉर्म नंबर आए थे वो आपको इस कॉलम में डालने हैं। ध्यान रहे कि आपको यहाँ रोल नंबर नहीं डालना है। इसके बाद अगले कॉलम में आपको आपके फादर का नाम यहाँ डालना है, फिर आपकी मदर का नाम डालना है और फिर आपकी जन्मतिथि वो यहाँ पर लिखना है। जैसे ही आप डाल दोगे सारी इन्फॉर्मेशन तो आपको नीचे ये लॉगिन पे क्लिक करना है। लॉगिन पर क्लिक करने के बाद साथियों आपके सामने आपका जो फॉर्म है वो ओपन हो जाएगा। और फॉर्म ओपन होने के बाद जैसे ही आप में जो भी आपके डाटा में गलती रही है, जहां पर भी गलती रही उस गलती को आप सुधारें और सुधार करने के बाद आप फॉर्म को लॉक जरूर करना, क्योंकि साथियों अगर आप फॉर्म को लॉक नहीं करते हो संशोधन करने के बाद तो आपका फॉर्म है वो सही तरीके से सबमिट नहीं होगा, तो आपको आगे है वो समस्या आ सकती है। इसलिए मैं आपको ये बोल रहा हूँ, जब भी आप अपने फॉर्म में संशोधन करो और संशोधन करने के बाद अपने फॉर्म को लॉक है वो जरूर करना, और जब लॉक कर दो तो उसका एक प्रिंट आउट अपने पास रख लेना। जब भी काउंसलिंग होगी तो उस समय आपको ये संशोधन का जो फॉर्म है वो आपको साथ लेकर जाना पड़ेगा, तो आप प्रिंट कर लीजिएगा। प्रिंट करने के बाद आप अपने पास उसे सुरक्षित रखिएगा। तो साथियों इस प्रकार से आप अपने पीटीटी फॉर्म 2019 में ऑनलाइन है वो संशोधन कर सकते हो। और इसके लिए साथियों मैं आगे आपको बता दूं, अभी पीटीटी की काउंसलिंग है वो चलने वाली है, जैसे रिजल्ट अभी थोड़े दिन पहले आया है और आपके अच्छे नंबर भी, भी शायद आए होंगे, तो आपको काउंसलिंग में भाग लेना पड़ेगा। और काउंसलिंग में भाग लेने के लिए आपको पाँच हज़ार रुपये की राशि है वो जमा करानी पड़ेगी। उसके बाद आपको कॉलेज है वो मिलेंगी और कॉलेज मिलने के बाद आपको और जो फीस है वो जमा करवानी पड़ेगी। जैसे ही काउंसलिंग शुरू हो जाएगी तो साथियों मैं इसके लिए आपको मेरे चैनल पर video है वो मिल जाएगा। तो शर्त ये है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर दबा लें ताकि आने वाले जो video का नोटिफिकेशन है आपको मिल सके। जैसे ही इस PTET 2019 से संबंधित कोई भी सूचना अगर आती है तो मैं तुरंत video है वो अपलोड कर देता हूं और video अपलोड करने के बाद उसका नोटिफिकेशन है आपको मिल जाता है। तो आप चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन जरूर दबाएगा। और चलते चलते साथियों आपको एक बात और मैं यहाँ आपको बता दूं, आप मेरी वेबसाइट www.rajguruji website पर आप बने रहें, क्योंकि यहाँ पर आपको गवर्नमेंट जॉब से संबंधित जो लेटेस्ट नोटिफिकेशन है, विज्ञप्ति है, हर प्रकार की इंफॉर्मेशन इस वेबसाइट पर आपको मिल जाएगी। इस वेबसाइट पर एक बार आप जरूर विजिट कीजिएगा और पूरी एनालिसिस इस वेबसाइट का कीजिएगा, आपको हर प्रकार की हेल्प है इस वेबसाइट पर मिल जाएगी। इसके साथ अगर मैं बात करूं साथियों विभागीय वेबसाइट की पीटीटी की, तो देखिए विभागीय वेबसाइट की मैं बात करूं तो विभागीय वेबसाइट पर भी इन्होंने लिंक दे रखा है। हालांकि मैंने आपको डायरेक्ट जो लिंक है वो प्रोवाइड करवाया है साथियों। यहाँ ये देखिए साथियों, यहाँ ये लिंक दे रखा है, यहाँ से भी आप जाकर के ऑनलाइन अप्लाई है वो संशोधन कर सकते हो। तो ये देखिए अगर दो ईयर के लिए है तो आपको यहाँ करना, अगर चार ईयर के लिए है तो आपको यहाँ इस करेक्शन पैनल पे जाके क्लिक करना है। तो ये तो थी साथियों मेरी तरफ से छोटी सी जानकारी आपको PTET 2019 से संबंधित अपने फॉर्म में करेक्शन करने की। तो साथियों मुझे बताना video आपको कैसा लगा और जानकारी आपको कैसे लगी। Video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना अपने साथियों में और video को लाइक जरूर करना। Thank you.